हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Y K math and science classes में। आज हम आपके लिए लाए हैं धातु, अधातु और उपधातु से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जो 2022 के बोर्ड एग्जाम और 2022 में जो ntpc group D वाले एग्जाम होने वाले हैं उनके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसलिए इस वीडियो को थोड़ा सा भी मिस नहीं कीजिएगा, आपको पूरा वीडियो देखिएगा और देखिएगा यहाँ से बहुत सा आपका पिछले आपका ग्रुप डी का सेट से मिला के देखिएगा तो बहुत सा यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका बनेगा। तो इसलिए चैनल पर बने रहिएगा और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर ये रहा है कि किस धातु को चाकू से सरलता से काटा जा सकता है। ऑप्शन लोहा, तांबा, कैल्शियम, सोडियम। फटाफट आंसर करेंगे क्या होगा। तो देखिए आंसर आपका हो जाएगा सोडियम। तो याद रखना आपका सोडियम ही नहीं, सोडियम, पोटेशियम, लिथियम ये सभी है बहुत अधिक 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 अभिक्रियाशील है, इसलिए इसे क्या करते हैं याद रखिएगा किरोसिन में भी डुबो कर रखा जा सकता है और चाकू से काटा जा सकने वाला पूछा जाए तो भी याद रखिएगा सोडियम, पोटेशियम, लिथियम। लेकिन जब सब ऑप्शन हो अगर इनमें से एक ही कोई लगाना होगा तो आप सोडियम लगाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या कहता है, सोडियम की परमाणु संख्या क्या है। आपका पूरा आवर्त सारणी के एक वीडियो बताया गया है, वो देख लीजिएगा, आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, किस कौन सा वर्ग में कौन सा तत्व है, किस जगह है, पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो सोडियम की परमाणु संख्या क्या है, ये क्वेश्चन आपका है दो। तो बताएंगे सोडियम की परमाणु संख्या क्या है। ऑप्शन देखिए दस, ग्यारह, बारह, चौदह। फटाफट आंसर करेंगे तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका ग्यारह, क्योंकि सोडियम जानते हैं हम वर्ग, वर्ग किस वर्ग का तत्व है, सोडियम वर्ग एक का तत्व है और वर्ग एक के तत्वों को हम कहते हैं क्षार धातु, याद रखिएगा क्षार धातु कहते हैं। और वर्ग एक के बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है तो संयोजकता सोडियम का आप कह सकते थे एक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका क्या कहता है, जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से निम्नलिखित में कौन सी गैस निकलती है। देखिए इसका आंसर आपका क्या होगा, याद रखिएगा इसको कोई भी धातु जब अम्ल से अभिक्रिया करती है, अम्ल से याद कर लीजिएगा इसको, तो हाइड्रोजन गैस निकलती है। इसका अभिक्रिया समीकरण देखिएगा तो Z N plus H two S O four तो बनता है Z N S O four, Z N S O four और प्लस एच टू गैस मुक्त होता है। इस चीज़ को याद रख लीजिएगा। हाइड्रोजन गैस अम्ल क्या होता है जो जल में घोल के एच प्लस आयन देते हैं वो आपका अम्ल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे। लोहे के फ्राइंग पैन जिसको हम कढ़ाई कहते हैं पेन का, को जंग से बचाने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? ग्रीज लगाकर, पेंट लगाकर, जिंक की परत चढ़ाकर, चौथा ऑप्शन देखिए इनमें से सभी। तो फटाफट इसका आंसर करेंगे क्या होगा, तो आंसर देखिएगा आपका इनमें से सभी। जिंक की परत चढ़ाना क्या कहलाता है, याद देखिएगा जस्तीकरण, जस्तीकरण या गैल्वेनाइजेशन या यशद लेपन भी कहते हैं। अब ग्रीज लगाएंगे तो भी आपका जंग नहीं लगेगा, पेंट कर देंगे तो भी जंग नहीं लगेगा, और जिंक की परत चढ़ा देंगे तो भी आपको जंग नहीं लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। निम्नलिखित में सबसे भारी धातु पूछा जा रहा है, सबसे भारी धातु कौन सा है? तो भारी धातु बताना सबसे कौन सा है, लिथियम, यूरेनियम, सीजियम, आयरन। फटाफट आंसर करेंगे, सबसे भारी धातु कौन सी है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा यूरेनियम। यूरेनियम इसका सबसे क्या आंसर हो जाएगा, यूरेनियम। याद रखिएगा बहुत से देखिए क्वेश्चन गलत होगा। भारी का मतलब क्या होता है? भारी का मतलब उसका अनुभार नहीं होता, बल्कि उसका घनत्व होता है, घनत्व के आधार पर भारी रहता है। इस चीज़ को याद रखिएगा। तो समझ गए होंगे। तो यूरेनियम होगा लगभग एक देखिएगा एक उन्नीस ग्राम प्रति सेंटीमीटर की होता है यूरेनियम का। और लोहा का देखिएगा सात के लगभग होता है, सीजियम का एक दो के लगभग, लिथियम सबसे हल्की धातु होता है लिथियम, इस चीज़ को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कौन सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है? सबसे कम अभिक्रियाशील, तो इसके लिए आपको सक्रियता श्रेणी याद रखना होगा। तो सक्रियता श्रेणी में ऊपर से देखेंगे तो आपका क्या होता था, potassium, sodium, calcium, magnesium, zinc, aluminium, इस तरह से होता था। लोहा सबसे कम अभिक्रियाशील होगा ऑप्शन के अनुसार देखिएगा। तो आगे भी और भी धातु होता है जो सबसे कम ऐसे होगा आपका, याद रखिएगा सोना, उससे आगे चांदी, उससे आगे आपका पारा, उससे आगे कॉपर, उससे आगे हाइड्रोजन, इसी तरह आगे चलिएगा तो निकल जाएगा आपका। याद रखिएगा श्रेणी आपको वीडियो में स्पेशल बताएगा। निम्नलिखित में कौन सा गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है? देखिए chlorine, sulphur dioxide, carbon dioxide, oxygen. Answer क्या होगा? आंसर आपका हो जाएगा देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि आपका चूने का पानी मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब आप घर में पेंट करते हैं तो कुछ देर के बाद कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया करके वो संगमरमर बना लेता है और पानी उड़ जाता है ना वाष्प बन के, तो यही आपको तो सफ़ेद होता है ना। तो याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड गैस, कौन सा gas? Carbon dioxide gas. Next question को बढ़ेंगे, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? आंसर करेंगे फटाफट। आंसर देखिए हो जाएगा ब्रोमीन। और धातु कहेगा तो ब्रोमीन याद रखिएगा, धातु कहेगा तो धातु में आ जाएगा पारा, याद रखिएगा ब्रोमीन और धात्विक तत्व है और पारा धात्विक तत्व है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक की बजाय टीन का लेप क्यों किया जाता है? तो आपको बताना है जिंक के बजाय टीन का लेप क्यों किया जाता है। तो आंसर देखिए इसका सटीक आंसर क्या होगा, टीन की अपेक्षा जिंक महंगा होता होगा नहीं होगा, महंगा सस्ता से क्या मतलब है। टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक होता है, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक क्रियाशील होते हैं, टीन की अपेक्षा जिंक कम से क्रियाशील होते हैं। तो इसका आंसर देखिए, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक क्रियाशील होते हैं, इसलिए क्या होता है, इसके जगह क्या करता है आपका ना, यही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, क्रायोलाइट किस धातु का प्रमुख अयस्क है? सभी धातु का प्रमुख अयस्क जरूर लिख लीजिएगा और याद भी कर लीजिएगा, आपको स्पेशल बताया गया है। तो देखिए इसका हो जाएगा क्रायोलाइट एल्युमिनियम का है, क्रायोलाइट क्या आपका एल्युमिनियम का है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कोष में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या क्या होगी? तो इसका आपका सूत्र पूछा जा रहा है, तो सूत्र याद रखिएगा क्या होगा, फटाफट आंसर पर लिख लीजिए, N square two N square three N square four N square, तो टू एन स्क्वायर होता है, क्या होता है टू एन स्क्वायर। तो याद रखिएगा कोष का नाम देखिए कक्षा एक K L M N O P Q, सात कक्षा होता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ये आपका देखिए पहला कक्षा में पूछा जाए तो दो गुने एक का स्क्वायर कहेंगे, कितना कहेंगे दो गुने एक बराबर दो। अगर दूसरा कक्षा में कह दे, दूसरा कक्षा में कह दे तो हम क्या करते, दो गुने दो का स्क्वायर कह देते तो कितना होता है, दो दूनी चार दूनी आठ हो जाता है। तो याद रखिएगा किसी भी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या टू एन स्क्वायर आपका फॉर्मूला होता है। और याद रखिएगा अगर एम कक्षा कह दे, याद रखिएगा के से पढ़ेंगे के एल एम, तो एम तीन नंबर कक्षा पूछेगा तो तीन क्या करेंगे, दो गुने आपका तीन के स्क्वायर कर देंगे, तीन तीन नौ दूनी अठारह आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे कि निम्न कौन सा उपधातु है। देखिए अगर धातु अधातु का स्पेशल आपका कंसेप्ट वाला आपका वीडियो बताया गया वो भी देख लीजिएगा अच्छी तरह, जो group d की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वो रामबाण साबित होगा और आप एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करिएगा। और आज का भी वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। तो निम्न कौन सा उपधातु है? तो उपधातु देखिए आपका जिंक क्या है, जिंक धातु है। कैल्शियम क्या है, कैल्शियम धातु है। जर्मेनियम यही आपका उपधातु है। कार्बन क्या है आपका अधातु है, कार्बन क्या अधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? किस धातु का गलनांक सबसे कम है, ये आपको बताना। आंसर क्या होगा, सबसे कम गलनांक वाला धातु।
तो देखिए ऑप्शन क्या है, एल्युमिनियम, सोडियम, कॉपर, लोहा। तो आंसर हो जाएगा आपका सोडियम। और याद रखिएगा सोडियम, पोटेशियम, लिथियम इस सबको कहाँ रखते हैं हम, किरोसिन में, क्योंकि गलनांक बहुत कम होता है। और याद रखिएगा अधिक क्रियाशील होता है, अधिक क्रियाशील होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, निम्न कौन अधातु है, अधातु कौन है? तो याद रखिएगा अधात्मिक तत्व याद कर लेंगे, उसके बाद शेष सब होगा आपका अधातु। तो अधातु अभी तुरंत आपको बताएं तो बताइए कौन सा होगा। तो देखिए answer carbon, sodium, aluminium, calcium. Answer क्या हो जाएगा, कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, कौन सी गैस, कौन सी गैस उत्सर्जित होगी जब धातुएं जल से अभिक्रिया करेगी? धातु जब जल से अभिक्रिया करेगी तो कौन सा गैस उत्सर्जित होगा? तो देखिए फटाफट हमको बता रहे हैं, कोई भी धातु, कोई भी धातु याद रखिएगा, धातु अब प्लस जल से जब अभिक्रिया करेगा तो धातु का ऑक्साइड बनेगा, धातु का ऑक्साइड बनेगा, अब प्लस में हाइड्रोजन गैस मुक्त हो जाएगा। तो याद हो गया होगा, हाइड्रोजन गैस आ जाएगा। तो जैसे आपका देखिए कोई धातु एन ए ले लिए प्लस एच टू जल से अभिक्रिया किया तो धातु का ऑक्साइड यानी सोडियम का ऑक्साइड बना लेता है एन ए ओ और plus H two N A two हो जाता है, सॉरी एन ए टू हो जाता है, क्योंकि एन ए वर्ग एक का है तो प्लस एक, ऑक्सीजन वर्ग सोलह का तो माइनस दो, एन ए टू ओ हो जाता है। तो ये देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है? ये आपको पक्का याद करना है और हम इसका ट्रिक आपको बना के देंगे। इसके लिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है? तो आप बताइए, देखिए मैग्नीशियम, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम, क्या होगा फटाफट बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। आंसर क्या होगा, सबसे अधिक क्रियाशील धातु पूछा जा रहा, सबसे अधिक क्रियाशील धातु बताएंगे फटाफट। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर सोडियम हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सोडियम हो जाएगा। देखिए ओह, देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए सोडियम हो जाएगा। अब आपको सक्रियता श्रेणी देखिए हम आपको अभी बता रहे हैं, फिर आप कर लीजिएगा, बाद में हमको ट्रिक बता देंगे। Sodium, potassium, sodium, calcium, magnesium, क्या होगा आपका देखिए potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, aluminium हो गया, जिंक, जिंक हो गया, लोहा, सीसा आपका बाद, उसके बाद हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के नीचे अभी तुरंत आपको बताए थे क्या, कॉपर, मरकरी, चांदी और सोना। तो सबसे अधिक क्रियाशील ऑप्शन के अनुसार देखिएगा तो पोटेशियम हो जाएगा। क्या आंसर होगा, पोटेशियम। ये सक्रियता श्रेणी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे कि विद्युत अपघटनी परिष्करण में अशुद्ध धातु को बनाया जाता है। अशुद्ध धातु को क्या बनाया जाता है, याद रखना है, अशुद्ध धातु को एनोड बनाया जाता है और शुद्ध धातु को कैथोड बनाया जाता है। अशुद्ध पूछा गया अर्थात आंसर ए हो जाएगा, ए ए से अशुद्ध यानी एनोड, और के आपका हो गया फिर शुद्ध बचा तो कैथोड, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर किसकी पतली परत चढ़ाई जाती है? ऑप्शन तांबा, चांदी, सोना, जिंक। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे। तांबा, चांदी, सोना, जिंक, क्या आंसर होगा? फटाफट कमेंट कीजिएगा। तो आंसर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा? जिंक, जिसको हम जस्तीकरण या यशद लेपन या गैल्वनाइजेशन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे कि बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तो देखिए बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तांबा, जस्ता, एल्युमिनियम, लोहा। फटाफट आंसर अपना कमेंट करेंगे। तांबा, जस्ता, एल्युमिनियम, लोहा, क्या होगा आपका आंसर? तो आंसर देखेंगे, आपका आंसर हो जाएगा क्या? एल्युमिनियम। आंसर क्या हो जाएगा? एल्युमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? सोडियम की संयोजकता क्या है? तो आप सक्रियता श्रेणी आवर्त सारणी आप जरूर समझ लीजिएगा। तो वर्ग एक के जितने भी तत्व होते हैं उसकी संयोजकता एक होती है। ये एक इलेक्ट्रॉन किसी को देता है, इसलिए H प्लस आयन या Na प्लस आयन या K प्लस आयन ये याद रखिएगा बनाता है। तो इसलिए देख लीजिएगा, तो सोडियम की संयोजकता एक होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक होता है? मतलब वैसा अधातु बताना है जो क्या करता है, विद्युत का सुचालक होता है। ऑप्शन देखिए स्क्रीन पर है, सल्फर, ग्रेफाइट, क्लोरीन, फास्फोरस। तो आंसर आप सभी जानते ही होंगे, ग्रेफाइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, पोटेशियम की परमाणु संख्या क्या है? पोटेशियम की परमाणु संख्या क्या है? उन्नीस, बीस, तेईस, पैंतीस, ये भी आप सभी जानते हैं, उन्नीस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सक्रियता श्रेणी में सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन है? यहाँ ऑप्शन में से आपको बताना है। अभी तुरंत आपको सक्रियता सीरीज बताया है, यदि आप ध्यान से देखेंगे तो सौ परसेंट इसका आंसर सही करेंगे। तो फटाफट अपना आंसर कमेंट कीजिए, सक्रियता श्रेणी में सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन है? सोना, पोटेशियम, आपका मरकरी, कॉपर। अपना आंसर कमेंट कीजिए फटाफट, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। लाइक की संख्या बहुत ही कम होती है तो आप लाइक कर दीजिएगा। तो आप बताएंगे आंसर क्या होगा, तो आप कहेंगे सोडियम। सोडियम, सोडियम से अधिक क्रियाशील कौन है? एकमात्र याद रखिएगा पोटेशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारा का अयस्क है। पारा का अयस्क क्या है? देखिए बॉक्साइट, बॉक्साइट आप कहेंगे एल्युमिनियम का अयस्क है। हेमाटाइट आप क्या कहेंगे? लोहा का अयस्क है। मैग्नेटाइट आप क्या कहेंगे? मैग्नीशियम का अयस्क है। और सिनेबार, यही महाशय आपका पारा का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
पूछा जा रहा है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2 के धुएं का रंग कैसा होता है? नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो NO2 होता है उसके धुएं का रंग कैसा होता है? फटाफट आंसर कीजिए, भूरा, लाल, हरा, पीला। आंसर आपका देखिए क्या होगा, आंसर आपका हो जाएगा, फटाफट आंसर कमेंट कीजिए, आंसर हो जाएगा आपका भूरा। आंसर क्या हो जाएगा? भूरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, साधारण ताप पर फास्फोरस अनुसूत्र होता है। तो फास्फोरस अनुसूत्र क्या होता है? हम जानते हैं पी फोर होता है, पी फोर होता है। और ये पी फोर आपका जो जानते हैं ना, श्वेत फास्फोरस बहुत ही अभी अधिक क्रियाशील होता है और ये जहरीला भी श्वेत फास्फोरस होता है। और इसकी ये याद, याद रखिएगा, इसको हम पानी में डुबो कर रखते हैं। याद रखिएगा श्वेत फास्फोरस कहाँ डुबो कर रखते हैं? पानी में। और सोडियम को पूछा जाए तो कहाँ पर? किरोसिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है किसका? ऑप्शन देखिए स्क्रीन पर है। धातु क्या आपका लोहा का, तांबा का, एल्युमिनियम का, टीन का। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु किसका है? ऑप्शन हम देखिए लोहा का, तांबा का, एल्युमिनियम का, टीन का। तो जब देखिए स्टेनलेस स्टील किसका मिश्र धातु होता है, सभी अब बता देते हैं। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा, देखेंगे तो लोहा का, लोहा का। इसका सभी अभी अब देखेंगे तो लोहा के साथ आपका क्या आएगा, निकेल भी आता है, क्रोमियम भी आता है, तो लोहा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। पीतल क्या है? पीतल क्या है? पीतल आपका देखिए धातु, अधातु, मिश्र धातु, उपधातु। फटाफट आंसर कहेंगे पीतल क्या है? तो पीतल आपका कॉपर और जिंक का मिश्र धातु है, कॉपर और जिंक का मिश्र धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, कौन विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? विद्युत का सबसे उत्तम जो चालक है कौन है? कॉपर, चांदी, एल्युमिनियम, लोहा। अपना अपना आंसर फटाफट करेंगे तो आंसर देखिएंगे तो आंसर आपका हो जाएगा चांदी। एक नंबर पर याद रखिएगा चांदी, दो नंबर पर कॉपर, तीन नंबर पर एल्युमिनियम, उसके बाद अन्य तत्व भी होते हैं। तो कौन सबसे अधिक विद्युत का सर्वोत्तम चालक होगा? तो चांदी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की उपस्थिति कितनी है? तो याद रखेंगे। अब फटाफट पहले आंसर कीजिए, वायुमंडल में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है? वायुमंडल में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है? तो याद रखिएगा अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन, बीस पॉइंट कुछ यानी लगभग इक्कीस पॉइंट कह सकते हैं आप ऑक्सीजन, और आपका जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट आपका मात्र जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक क्या कहलाते हैं? इलेक्ट्रॉन के हस्तांतरण से बने यौगिक क्या कहलाते हैं?
तो देखिए ये आपका क्या कहलाते हैं, सहसंयोजी यौगिक, सहसंयोजी यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सिलिका क्या है? सिलिका क्या है? धातु, अधातु, उपधातु, कोई नहीं। बताएंगे सिलिका क्या है। तो आंसर देखेंगे, सिलिका आपका क्या है? उपधातु, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर क्या प्राप्त होगा? Option F E O, F E two O three, F E three O four, F E S. फटाफट आंसर करेंगे। तो आंसर हो जाएगा F E three O four, F E three O four याद रखिएगा, और हाइड्रोजन मुक्त होगा। जिस नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है। आंसर देखिए ऑप्शन बाईस कैरेट, चौबीस कैरेट, बीस कैरेट, बारह कैरेट। फटाफट आंसर करेंगे क्या होगा। तो आंसर देखेंगे, शुद्ध सोना चौबीस कैरेट का होता है। और देखिएगा शुद्ध सोना आपका किसी भी लिक्विड में नहीं गलेगा, लेकिन जब एक्वारेजिया में घोला जाए, एक्वारेजिया, उसमें आपका ये घुल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन की परमाणु संख्या का अनुपात क्या होगा? तो देखिए जल होता आपका एच टू ओ। तो देखिए क्या पूछा, हाइड्रोजन का कितना आपका परमाणु है, दो, अनुपात ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का कितना परमाणु है, एक, तो दो अनुपात एक। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो आपको बताए थे पिछले वीडियो में, देखिएगा आपका ये स्पेशल कराया गया था जब आपको कराए थे, तो देखिएगा आंसर हो जाएगा option D N A two Z N O two plus H two. कौन सी गैस मुक्त होती है? तो हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। और याद सूत्र याद रखिएगा N A two Z N O two. Next question की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? आयनिक यौगिक जिसमें आपका आयन द्वारा बनता है। तो देखिएगा के प्लस और सी एल माइनस मिलकर बनता है, यानी के सी एल। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक है? अधातु विद्युत का सुचालक है। तो आपका ये रिपीटेड क्वेश्चन है, तो ग्रेफाइट क्या होगा आपका, ग्रेफाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, धातु जो सिर्फ अम्लराज में घुलता है, यानी सिर्फ एक्वारेजिया में घुलने वाला धातु बताना है। अभी तुरंत आपको बताए थे, तो ये जरूर इस तरह से आप कंसेप्ट को ध्यान दीजिए, जब भी बताते हैं उस चीज़ों को ध्यान से सुनिए, वो आपको बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। तो ये देखिए आंसर हो जाएगा आपका सोना। सोना आपको बताए थे किसी भी लिक्विड में नहीं घुलता है, लेकिन जब एक्वारेजिया की बात करेंगे, जिसको हिंदी में अम्लराज कहते हैं, अम्लों का यह राजा नहीं होता, अम्लराज कहते हैं। अम्लों का राजा सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, अम्लराज जो होता है वो एक्वारेजिया होता है, जो सांद्र हाइड्रिक और हाइड्रोक्लोरिक और नाइट्रिक अम्ल का तीन अनुपात एक में ताज़ा मिश्रण होता है। नेक्स्ट देखेंगे बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है। आपको ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, बताना है बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है। देखिए मैग्नीशियम, सोडियम, एल्युमिनियम, बेरियम। फटाफट आंसर करेंगे क्या होगा, बॉक्साइट क्या होगा आंसर, एल्युमिनियम का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किरोसिन में डुबोकर किस धातु को रखा जाता है। अब यहाँ से देखेंगे आपको मजा आएगा, हर क्वेश्चन रिपीटेड वाला आएगा। आपको बताना है कि किरोसिन को में डुबोकर किस धातु को रखा जाता है, तो बताना है सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम। और आपको बताए थे सोडियम, पोटेशियम, लिथियम सब लगाना है, लेकिन जब सभी ऑप्शन हो तो क्या बोलते हैं आप लगाइएगा सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर कर उच्च गलनांक यौगिक निर्मित करता है, यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व को हो सकता है। तो बताएंगे कौन सा तत्व हो सकता है। तो देखिए आपका कार्बन जल में तो नहीं घुलेगा, सिलिकॉन नहीं घुलेगा, लोहा नहीं घुलेगा, लेकिन कैल्शियम जो है वो घुल जाएगा, क्योंकि कैल्शियम जानते हैं चूना, चूना कैसे बनता है, कैल्शियम ऑक्साइड जानते हैं ना, ये चूना है, चूना तो घुलता है मतलब कैल्शियम ही घुलता होगा, ये तो याद होगा है। अगर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड देखिएगा ये भी आपको पता होगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन को बनेंगे, क्वेश्चन क्या कहता है ध्यान दीजिएगा, सीसा और टीन की मिश्र धातु को क्या कहते हैं। सीसा और टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं, और ये याद रखना आपको, हाँ, क्योंकि आपका ये बार बार पूछा जाता है। सीसा और ना टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं, याद रख लीजिएगा सोल्डर। देखिए पी बी और एस एन कह रहा है ना, तो याद रखिएगा सोल्डर, एस एन देखिए एस एन और प्लस पी बी याद रख लीजिएगा। एस एन मतलब ये हो गया, पी बी मतलब शीशा से डर लगता है, जैसे शीशा फूटा होगा तो हर आदमी को डर लगेगा, तो याद रख लीजिएगा पी बी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बनेंगे, निम्नलिखित में किसे चाकू से काटा जा सकता है। ऑप्शन देखिए लिथियम, कैल्शियम, कॉपर, आयरन। फटाफट अपना आंसर कमेंट करेंगे, क्या होगा, लिथियम, कैल्शियम, कॉपर, आयरन। तो देखेंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर इसका हो जाएगा लिथियम। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, क्वेश्चन क्या कहता है वो भी देख लीजिए। निम्नलिखित में कौन अधातु है, अधातु कौन है। देखिए हर एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा और जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप इस क्वेश्चन को करते हैं उतना ज़्यादा आपके लिए फायदेमंद है। तो देखिए आंसर क्या हो जाएगा, कार्बन, जो कि अधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन है लोहा को जिंक से लेपित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। संक्षारण, गैल्वनीकरण, पानी चढ़ाना, विद्युत अपघटन। फटाफट आंसर अपना कमेंट करेंगे तो आंसर देखिए इसका हो जाएगा गैल्वनीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या है, लोहे की परमाणु संख्या पूछा जा रहा है। तो लोहे की परमाणु संख्या कितना होता है, तो आप सभी जानते हैं लोहे की परमाणु संख्या कितना होता है आपका 26। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, क्लोरीन की संयोजकता क्या है? तो देखिए क्लोरीन वर्ग 17 में है और वर्ग 17 के बाहरी कक्षा में 7 इलेक्ट्रॉन होता है, इसलिए ये एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ग्रहण करेगा। तो क्लोरीन की संयोजकता क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। यानी ऑप्शन देखिए दो दो आप दो दो ऑप्शन आपको दे दिया तो आप कोई भी एक लगा दीजिए। नेक्स्ट है, धातुओं को जोड़ने में प्रयुक्त गैस कौन है? धातु को जोड़ने में प्रयुक्त गैस कौन है? आपको ऑप्शन देखिए एथेन, मीथेन, एथाइन, एथिलीन। तो देखिए आपका एथाइन हो जाएगा। एथाइन को दूसरा नाम क्या कहते हैं, एसीटिलीन, याद रखिएगा एसीटिलीन। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, अधातु के ऑक्साइड होते हैं। अधातु के ऑक्साइड जो होते हैं समानता अम्लीय होते हैं। कैसा होते हैं? अम्लीय होते हैं। और धातु के ऑक्साइड समानता क्षारकीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में कौन उपधातु है? उपधातु बताना है। ऑप्शन देखेंगे उपधातु कौन है। ऑप्शन क्या है, देखिए लोहा, कॉपर, निकेल और एस बी। एस बी मतलब जानते होंगे एंटीमनी होता है, तो आंसर भी हो जाएगा आपका antimony S B. Next question को बढ़ेंगे, अधातु के ऑक्साइड क्या होते हैं? रिपीटेड क्वेश्चन देखिए, अधातु के ऑक्साइड क्या होंगे आपका, अम्लीय होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमाटाइट किस धातु का अयस्क है? हेमाटाइट किस धातु का अयस्क है? तो देखेंगे ऑप्शन है सोडियम, कैल्शियम, एल्युमिनियम, लोहा। आंसर करेंगे फटाफट अपना, तो बताएंगे आंसर क्या होगा। और मेरा रहा ये आंसर आपका लोहा। लोहा क्यों जानते हैं, हेमाटाइट, मैग्नेटाइट और सीडेराइट ये तीनों आपका लोहा का अयस्क है। और मैग्नेटाइट जो होता है उसको प्राकृतिक चुंबक भी कहते हैं। जो आपका हेमाटाइट का सूत्र देखिएगा F E two O three होता है और मैग्नेटाइट का F E three O four होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, अयस्क से गैंग, गैंग कणों को दूर करने की क्रिया को क्या कहते हैं? अयस्क से जो आपको गैंग को दूर करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो देखिएगा इसका आंसर हो जाएगा समृद्धि। क्या हो जाएगा? समृद्धि, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अधातुओं के ऑक्साइड समानता कैसा होते हैं? तो याद देखिएगा अधातुओं के ऑक्साइड आपको बार बार बताया है, और सॉरी देखिए धातु का है तो धातु का क्या होगा, क्षारीय। तो क्षार क्या मतलब होगा भस्मिक, क्षारक को हम क्या कहते हैं, भस्म कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे छप्पन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में पीतल किसका उदाहरण है? तो पीतल आपको बताए थे किसका उदाहरण है, पीतल आपको बताए थे किसका मिश्र धातु है, तो आपको बताए थे कॉपर और जिंक का।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वाले तत्वों कौन अधातु है? तो, तो अधातु के बाहरी कक्षा में आपको बताया गया है क्या पाँच छः सात या अक्रिय गैसों में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो उसके आधार पर देखिएगा तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी आ जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, निम्न कौन सी धातु साधारण ताप पर द्रव रूप में पाई जाती है? धातु जो द्रव होता है, ऑप्शन देखिए mercury, lead, lithium, silver. Answer करेंगे फटाफट क्या होगा, तो आंसर देखेंगे क्या होगा, आंसर आपका हो जाएगा, देखिए इसको मार्कर चेंज कर देते हैं, आंसर आपका हो जाएगा मरकरी यानी पारा। और धातु यही पूछा जाता तो आप क्या लगाते, ब्रोमीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन जल में विलय है? तो जल में विलय कौन है, benzene, glucose, carbon disulphide, methane. और आप सभी जानते हैं जल में तो ग्लूकोज घुल नहीं जाता है, तो क्या हो जाएगा, ग्लूकोज। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? रिपीटेड क्वेश्चन है इसलिए इसका आंसर कर देते हैं एल्युमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन में है, निम्नलिखित में किस प्रक्रिया द्वारा सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है? ये क्वेश्चन बहुत ही बार बार कहीं ना कहीं से आते रहता है, तो याद रखिएगा आंसर हो जाएगा फेन उत्प्लावन विधि, जिसको हम झाग प्लवन विधि कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च विद्युत धनात्मकता के कारण धातुओं के परमाणु आसानी से डैश सकते हैं, धनावेष्टित आयन, ऋणावेष्टित आयन, उदासीन आयन, सहसंयोजक बंध। फटाफट अपना आंसर बताइए क्या होगा। और हम जानते हैं धातु क्या होते हैं, धनायन बनाते हैं, अर्थात ऑप्शन ए आपका यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह परमाणु जो स्वयं अपने क्या, जो अपने संयोजी इलेक्ट्रॉन का त्याग आसानी से करता है। अब बताएंगे जो इलेक्ट्रॉन त्याग करता है वो क्या बनाता है, विद्युत धनात्मक होते हैं, यानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखेंगे आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कार्बन एवं उसके यौगिक, कार्बन एवं उसके यौगिक, जिसमें आपको इथेन, मीथेन, हाइड्रोकार्बन आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन सभी पूरा बेसिक कंसेप्ट से बेहतरीन तरीका से ऑब्जेक्टिव करवा देंगे। और आपका ये प्लेलिस्ट में देखिएगा कंसेप्ट का वीडियो बना हुआ है कार्बन और उसके यौगिक का, तो जाके देख लीजिएगा। और यहाँ पर आपको करवाएंगे कल हम ऑब्जेक्टिव। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और साथ ही प्रत्येक दिन आपको यहाँ class 10th का, ट्वेल्थ का भी और जनरल कंपटीशन की तैयारी करें तो टेक्स्ट बुक को जरूर पढ़िए, चाहे किसी भी विषय को, चाहे मैथ हो तो भी उसको भी टेक्स्ट बुक पढ़ना है आपको, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।